हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Sachin education hub पर। तो दोस्तों आज मैं आपको करवाने वाला हूँ INCOME TAX का एक मैराथन। मैराथन आपको भी पता है कि मेरी videos में आपको बहुत सारे एग्जाम्स में हेल्प करता है, तो ऑब्वियसली आपके लिए मैं आज INCOME TAX सब्जेक्ट का जो मैराथन है वो मैं लेकर आया हूँ। और ये जो सब्जेक्ट है आपको भी पता है बहुत बड़ा है, तो इसीलिए मैंने इसे कुछ पार्ट्स में बांटा हुआ है। तो पहले पार्ट में आपको मैं नॉर्मली, अ, ये जो मेरी बुक है इसी में से ही आपको करवा रहा हूँ। तो इसमें आपके मैंने कुछ क्वेश्चंस प्रिपेयर करे हुए हैं जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आप नीचे देखोगे उसको मैंने प्रिपेयर करा है। तो उन्हीं क्वेश्चंस के ज़रिए मैं आपको ये कंप्लीट INCOME TAX का मैराथन करवाऊंगा। तो मैंने एटलीस्ट टेन यानी हाउस प्रॉपर्टी तक सोचा है कि पहला पार्ट वन हो जाएगा और फिर आगे कुछ कवर करते हैं पार्ट टू और पार्ट थ्री तक आपका ये मैराथन कंप्लीट करने की पूरी कोशिश रहेगी मेरी। ठीक है दोस्तों, तो चलिए पार्ट वन में हम देख लेते हैं कि हमारे पास कहाँ से कहाँ तक कवर हो रहा है। तो सबसे पहली चीज़ है हमारे पास कि INCOME TAX की जब भी बात करोगे आप, तो सबसे पहली चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि INCOME TAX में क्या-क्या होता है। तो राइट, तो सबसे पहली चीज़ आपको यही समझना है कि INCOME TAX का अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कोई निकलता है तो वो है नेचर एंड स्कोप का, जो कि बहुत बार रिपीट होता है ये क्वेश्चन। तो आपको सबसे पहले इसे ही अंडरस्टैंड करना है कि INCOME TAX का स्कोप और नेचर क्या है। तो सबसे पहली चीज़ है INCOME TAX होता क्या है। तो वो टैक्स जो गवर्नमेंट लगाती है आपकी इनकम के ऊपर, आपकी मतलब आप अकेले इंडिविजुअल भी हो सकते हो और कोई और एंटिटी भी हो सकती है। जब उन एंटिटी या इंडिविजुअल की इनकम के ऊपर कोई टैक्स लगाता है, मतलब इन, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट जो टैक्स लगाती है आपकी इनकम के ऊपर, वो बन जाता है INCOME TAX. अब बात आती है कि ये जो INCOME TAX है इसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं। तो सबसे पहली चीज़ है इसकी नेचर। तो नेचर में जब भी हम बात करेंगे तो प्रोग्रेसिव इन नेचर है, यानी प्रोग्रेसिव रेट्स फॉलो करती है। आप देखोगे कि सबसे पहले कुछ नहीं, यानी टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तक आपको नील रेट है, फिर फाइव परसेंट, फिर टेन परसेंट, फिर ट्वेंटी, सॉरी फाइव, फिर ट्वेंटी और फिर थर्टी परसेंट, ऐसे आपका रेट चलता है। तो वो क्या है, प्रोग्रेसिव रेट, जो कि INCOME TAX को प्रोग्रेसिव रेट्स की नेचर देता है। Number two, exemptions and deductions. इसमें बहुत सारी आप देखोगे कि आपको एग्जेम्पशंस मिलती हैं, जैसे कि अंडर सेक्शन टेन आपको बताया जाता है कि कौन-कौन सी ऐसी इनकम्स हैं जो पूरी की पूरी INCOME TAX में से माफ़ करी गई हैं, जिनके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगता, जैसे कि एग्रीकल्चर इनकम, राइट। उसके अलावा कुछ डिडक्शंस हैं जो एटी सी से लेकर एटी यू तक आप डिटेल में पढ़ते हो। सेक्शन, अ, आप सबको पता है कि आपका नेक्स्ट चैप्टर आने वाला है वो, तो एटी सी से एटी यू की जितनी भी डिडक्शंस हैं वो भी इसमें कवर होती हैं। इसकी तीसरी नेचर है कि ये टैक्स क्रेडिट्स गेन करता है। अब आप कहोगे कि एग्जेम्पशन और डिडक्शंस में ही टैक्स क्रेडिट्स होते हैं, तो हाँ, वही चीज़ें इसमें आ जाएंगी। अगर मैं कहूँ तो नॉर्मली वही चीज़ें आ जाएंगी, पर टैक्स क्रेडिट्स में अगर आप बात करो तो टैक्स स्लैब्स आ जाती हैं। कुछ ऐसी स्लैब्स भी प्रिपेयर करी जाई पर करी गई हैं, जैसे कि सेक्शन 115 BAC है ना, जो उसमें ये लिखा गया है कि आपको डिडक्शंस नहीं मिलेंगी और एक पर्टिकुलर उन्होंने रेट चार्ट बना दिया 5%, 10%, 15%, 20%, 25 एंड 30। तो उससे क्या होगा, आपकी अलग अलग जो स्लैब रेट्स है उससे आपका जो टैक्स है वो कम होता जाएगा। तो उसकी वजह से हम कह सकते हैं कि आपको INCOME TAX के अंदर बहुत सारी टैक्स क्रेडिट्स मिल रहे हैं with the help of tax slabs. उसके अलावा फाइलिंग रिक्वायरमेंट, इसमें बहुत ज़रूरी चीज़ क्या है कि INCOME TAX की नेचर है कि इसमें फाइलिंग करनी बहुत ज़रूरी होती है, यानी INCOME TAX रिटर्न को फाइल करना होता है विद अ पर्टिकुलर टाइम और विद अ पर्टिकुलर डेट, और कब करना है असेसमेंट ईयर के अंदर। ये मैंने आई थिंक आपको लास्ट videos के अंदर अपने दूसरे चैनल पे बताया हुआ है। अब बात आती है कि टैक्स विद होल्डिंग क्या होता है। अक्सर क्या होता है, कई बार जो एम्प्लॉयर होते हैं ना, वो एम्प्लॉई की इनकम का कुछ हिस्सा यानी उसकी सैलरी में से कुछ हिस्सा ऑटोमेटिकली पहले ही निकाल के सेंट्रल गवर्नमेंट को पे कर देते हैं, ताकि कुछ टैक्स सेंट्रल गवर्नमेंट को टाइमली पहले ही पहुंचता रहे उस सैलरी की इनकम के ऊपर। तो ऑब्वियसली उसे हम कहते हैं टैक्स विद होल्डिंग, मीन्स टाइमली जो डिडक्टेबल होती रहती है आपकी इनकम में से कुछ हिस्सा आपका एम्प्लॉयर आप, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट को टाइमली पे करता रहे, वो बन जाता है टैक्स विद होल्डिंग। तो ये भी एक INCOME TAX की नेचर में ही कवर हो जाता है पॉइंट। इसी तरीके से सेल्फ असेसमेंट जो अपने आप टैक्स पे करते हैं उनके लिए ये टॉपिक है। यानी ऐसे नेचर्स में आपको बहुत सारे और अदर पॉइंट्स भी मिलेंगे जो इसके अंदर आते हैं। नेचर मीन्स INCOME TAX में क्या-क्या कवर होता है, लेकिन अगर आप कहोगे कि क्या-क्या कवर होता है वो तो स्कोप भी होता है। तो नेचर और स्कोप में बस इतना सा डिफरेंस है कि नेचर में आप इसके फीचर्स की यानी इसके मेन मेन पॉइंट्स की बात करोगे कि इसमें क्या-क्या डीप, डीप, डीप में आता है, मतलब डिटेल में क्या-क्या चीज़ें हैं। और स्कोप में जितने भी आपके चैप्टर्स आगे जुड़े हुए हैं, जैसे कि अदर हेड्स हो गया, मतलब इसमें 5 हेड्स ऑफ इनकम होती हैं, आप उसके बारे में बता सकते हो सबसे पहले। उसके अलावा इसमें स्कोप में और क्या चीज़ें हो सकती हैं कि हम Residential status देखते हैं, ये भी इसका एक स्कोप है, ठीक है। यानी इसमें कवर क्या-क्या होता है, यानी इसकी एप्लीकेबिलिटी कहाँ कहाँ है, उसे कहते हैं स्कोप, ठीक है। इसके अलावा ये जो रे, अ, मतलब ये जो INCOME TAX है, सबसे पहली बात कहाँ हुई कि इसमें different heads of income prepare की जा, अ, होती हैं, ठीक है। दूसरे नंबर पे अगर हम बात करेंगे तो इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, Residential status की बात करी गई है। तीसरे नंबर पे अगर हम बात करें तो इसमें डिफरेंट डिफरेंट स्लैब रेट्स होती हैं जो अलग-अलग टैक्स रेट, अ, मतलब अलग-अलग पर्सन के ऊपर अप्लाई करी जाती हैं। यानी इन द बेसिस ऑफ, जैसे हम बात करते हैं कि 60 ईयर्स से नीचे वाले के, के लिए कुछ और है, 60 ईयर से अबव सीनियर सिटीजन के लिए और है, तो वेरी सीनियर सिटीजन्स के लिए 80 ईयर से भी अबव ज़्यादा स्लैब रेट्स होती हैं। तो ऐसे फॉलो करके क्या है इसमें कवर किया जाता है ये सब कुछ।
अब इसके अलावा हमने स्कोप में और भी चीज़ें पढ़ी हैं कि ये एक एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ टैक्स लॉ है, यानी इसे गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ही आ, क्या है मतलब कह लो कि जितना भी टैक्स है उसके द्वारा ही मतलब उनके द्वारा ही कलेक्ट किया जाता है। यानी कोई भी इसमें जो टैक्स है वो स्टेट गवर्नमेंट यानी लॉ के हिसाब से ही चलता है और कलेक्शन कौन करता है, सिर्फ गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट ही करती है या लोकल गवर्नमेंट के पास ही वो टैक्स कलेक्ट किया जाता है। अब इसके अलावा कोई भी टीडीएस कह सकते हो या टीसीएस है ना, जो आप पढ़ते हो अगले चैप्टर्स में, वो भी इसी स्कोप में कवर होता है, क्योंकि टीडीएस और टीसीएस के बिना INCOME TAX का जो स्कोप है वो कभी खत्म, वो मतलब कवर नहीं होता। तो ये जो दो चीज़ें हैं कि टैक्स जो हम डिडक्ट कर रहे हैं पेमेंट्स के ऊपर, जो कलेक्ट कर रहे हैं इनकम्स के ऊपर, वो भी इसी के अंदर आता है। इसके अलावा जो हमने सेल्फ असेसमेंट पढ़ी है वो इसकी एक नेचर भी है। वो एक नेचर इसीलिए है कि उसमें कैसा प्रोसीजर फॉलो किया जाता है वो एक नेचर के रूप में बताया गया है। और जो सेल्फ असेसमेंट का टॉपिक है वो हम इसमें कवर करते हैं, इसलिए ये टॉपिक इसके स्कोप में भी कवर हो सकता है। तो इसीलिए ये कुछ आपके कह सकते हो स्कोप है जो आपको इसमें कवर्स करने हैं, ठीक है। ये हो गया आपका पहला। अब इसके बाद अगले जो मेन चीज़ इसमें कवर हो करनी है ये आप खुद कर लेना, हेड्स ऑफ इनकम है और कुछ नहीं है, जस्ट INCOME TAX के बारे में थोड़ा सा डिटेल में बताया है। जो जो चीज़ें अगर आपने मेरी बुक ली है तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हो जाएंगे, क्योंकि इसमें बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आप कर लोगे ना एक बार तो एग्जाम में कहीं से भी क्वेश्चन आ जाए आपको आंसर पता ज़रूर होगा, ठीक है। उसके अलावा अब अगली चीज़ जो इसमें ज़रूरी है वो मैं बताने वाला हूँ हिस्ट्री की, यानी अगला क्वेश्चन जो मेनली इसमें कवर हो सकता है वो हिस्ट्री के बेस पे हो सकता है कि हिस्ट्री क्या है। तो वैसे इस पे मैंने ऑलरेडी बहुत अच्छी वीडियो बना दी है, तो I hope मैं वही सजेस्ट करूँगा कि आप डिटेल में उसमें देख लीजिए एक बार, आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अदरवाइज इसमें कुछ नहीं है, इसमें डेट्स में बताया गया है कि 1864 में सबसे पहले ब्रिटिश काउंसिल ने, कॉलोनियल गवर्नमेंट ने INCOME TAX को इंडिया में अप्लाई किया था, इंप्लीमेंट किया था। फिर इंडिया की लेजिस्लेशन ने इसे अपने आप इंप्लीमेंट करा है 1922 के अंदर। फिर 1950s और 60 के पीरियड में बताया गया है कि इसमें कुछ डिडक्शंस और एग्जेम्पशंस रखी गई थी जिसको प्रमोट करा गया था, मतलब जिसको रखा गया था just before, just because of social welfare encourage करा जाए, ठीक है। इसके अलावा नाइनटीन एटीज़ और नाइनटीन नाइन्टीज़ में बताया गया था कि टैक्स स्लैब्स को भी अनाउंस कर दिया जाए ताकि जो बर्डन है टैक्स पेयर्स का कि भाई मतलब कैसे कैलकुलेशंस करनी है उसको रिड्यूस कर दिया जा सकता है with the help of tax slabs, तो इसलिए इसको भी फॉलो किया गया। 2000 और 2010 की बात करें तो इसमें कुछ इन्वेस्टमेंट के लिए आ, हमने आ, अपने मतलब जो INCOME TAX लेजिस्लेशन है उन्होंने क्या किया था, कुछ डिडक्शंस ऐसी भी करी, मतलब डिडक्शंस को और इंक्रीज़ कर दिया है। अगर मैं कह दूं तो उन्होंने ये भी कह दिया कि जितनी जितनी सेविंग्स हैं, जितनी इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हो उनके ऊपर भी आपको फर्दर डिडक्शंस मिलती रहेंगी, यानी डिडक्शंस में और बढ़ावा कर दिया ताकि tax calculations sorry tax collections और बढ़ सकें और इकोनॉमिक ग्रोथ टाइमली हो सके अपनी कंट्री की। तो इस तरीके से आपकी जो हिस्ट्री है वो अबव इंक्रीज होती रही INCOME TAX की, ठीक है। डिटेल में आप पढ़ सकते हो उस वीडियो से भी अगर आपको नहीं क्लियर हुआ।
अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, हमारा जो सबसे ज़रूरी पार्ट है वो क्या है, जनरल रूल हमें क्या कहता है और उसकी कुछ एक्सेप्शंस कवर हो जाती हैं इसके अंदर। कि जनरल रूल कहता है कि भाई मतलब क्वेश्चन कैसे आना है वो आप मेरी बुक से अंडरस्टैंड कर सकते हो, वो मैं डिटेल में नहीं जा रहा, मैं आपको सिर्फ टॉपिक से बता रहा हूँ कि क्या चीज़ें हम कवर करने वाले हैं। तो ऑफकोर्स यहाँ से आपको बस यही चीज़ें ज़रूरी समझनी है, अदरवाइज़ आपको क्वेश्चन डिटेल में अगर पढ़ना है तो वो तो आपको मेरी बुक से मिलने वाला है और बुक बाय जो लिंक है आपको वो मेरी वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब जनरल रूल, अब भाई जनरल रूल क्या है, ऑब्वियस सी बात है कि जनरल रूल की बात करें तो शिपिंग बिजनेस इसमें आता है। सबसे पहले जब आप शिपिंग बिजनेस देखो, जनरल रूल हमें ये कहता है कि income of PY is always taxable in AY। मेरी PY की इनकम AY में ही टैक्सेबल होने वाली है, लेकिन जनरल रूल के कुछ एक्सेप्शंस हैं, कुछ पांच ऐसे केसेस हैं, कुछ पांच ऐसे सेक्शंस हैं जो हमें ये कहते हैं कि भाई उसी साल में उस बंदे का टैक्स काट दो, बात खत्म। क्यों भाई ऐसा क्यों करना है? तो नंबर वन हमें कहता है शिपिंग बिजनेस। शिपिंग बिजनेस मतलब 7.5% फ्रेट, मतलब इसमें क्या लगेगा 7.5, मतलब मैं क्या कहने वाला हूँ कि shipping business of a non resident, अगर कोई नॉन रेजिडेंट पर्सन है, उसका कोई शिपिंग बिजनेस है, ठीक है, और वो इंडिया में आता जाता रहता है, तो उस केस में अगर वो इंडिया में कोई इनकम, अ, मतलब रेज कर रहा है या उसको इनकम मिल रही है, तो उस इनकम के ऊपर भी उसको टैक्स देना पड़ेगा। यानी इन शॉर्ट कहूँ तो हमें नहीं पता कि वो एक बार इंडिया में आया है तो बाहर, बाद में बाहर जाएगा तो आएगा कि नहीं आएगा। तो इसी साल में हम क्या करते हैं, जब भी वो आ रहा है उसी समय उसका कुछ टैक्स अपने पास कलेक्ट कर लेते हैं उसी साल में, ताकि हमें उसका कोई टैक्स बार-बार लेने के लिए उसको बुलाना पड़े या खोजना ना पड़े, ठीक है। तो 7.5 जो उसका फ्रेट है ना, मतलब जो उसकी टोटल इनकम है उसका 7.5 हिस्सा जो बनेगा वो हमने एज अ टैक्स कलेक्ट करके रख लेना है उसी साल में, ठीक है। हाँ जी, तो अब पर्सन लिविंग इंडिया, अब सिंपल सी बात बता रहा हूँ कि अगर किसी INCOME TAX वालों को ये पता, यानी असेसिंग ऑफिसर को ये पता चल जाए कि एक पर्सन ऐसा है जो इंडिया के बाहर जाने वाला है लेकिन बाद में वापस नहीं आने वाला और उसकी इनकम बहुत ज़्यादा है और वो टैक्स देने से बच रहा है, तो उस केस में वो क्या करेंगे भाई, उसको बाहर जाने से पहले ही कह देंगे कि अगर तूने बाहर जाना है तो हमारा INCOME TAX पे करके जाओ, नहीं तो हम बाहर जाने नहीं देंगे। तो इस केस में भी आप क्या कर लेते हो, अगले साल का इंतज़ार करने के बजाय उसी साल में ही उसका टैक्स ले, ले लेते हो, ताकि उसको बाहर जाने के लिए कह, मतलब उसको बाहर देने भी जी, अ, बाहर अगर वो जाना चाहता है तो चले भी जाए, कोई इतना इशू नहीं है, और उसके अलावा वो टैक्स देकर जाए, ये सबसे ज़रूरी चीज़ है, ठीक है। तो इसलिए हम भी वेट नहीं करते AY की, हम उसी साल में उसका टैक्स काट के उसे कहते हैं बाय बाय भाई जाओ, ठीक है। फिर तीसरा पॉइंट आता है सेक्शन 74, 174 ए में कि AOP यानी एसोसिएशन ऑफ पर्सन और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल जो है, अगर किसी केस में हमें ऐसा लगता है या असेसिंग ऑफिसर को ऐसा लगने लग जाए कि भाई ये जो ए ओ पी और बी ओ I N है या फर्म है वो डिसोल्यूट होने वाले हैं, बहुत जल्दी ख़त्म होने वाले हैं, तो उस केस में वो ना डर जाता है कि भाई इसी साल में अगर ख़त्म होने वाले हैं, यानी इसी साल में इसका अस्तित्व जो है भाई डेट है जो डेजोल्यूशन की वो जल्दी ख़त्म होने वाला है, तो अगले साल तक का वेट करते करते शायद ये फिर टैक्स ना दें या इनका टैक्स रह जाए। तो INCOME TAX वाले क्या करते हैं या असेसिंग ऑफिसर क्या करता है, सोचता है कि भाई इस केस में ना इनको बचने ही नहीं देना। तो जब भी वो डेजोल्यूट करते हैं, जिस समय भी वो डेजोल्यूट करते हैं या पीवाई में ही क्या करेंगे, डेजोल्यूट करते टाइम उसको कह देंगे कि भाई जितना डेजोल्यूशन डेट तक आपका बनता है हमें उसी समय टैक्स दे दीजिए, हम आपका नेक्स्ट ईयर तक नहीं पहुंचाने वाले टैक्स। तो इसीलिए हमारा भी काम हो जाएगा, आपका भी नहीं जाने देंगे हम कहीं, ठीक है। तो ये हो गया। उसके अलावा person likely to transfer the property. कई बार पर्सन क्या करता है, बहुत तेज़ पर्सन होते हैं हमारे पास, मतलब जो हमारे पर्सन है ना बहुत तेज़ हैं, वो सोचते हैं कि भाई ट्रांसफ़र कर दो प्रॉपर्टी किसी के नाम पे, मेरा टैक्स खत्म हो जाएगा। ऐसा होता ज़रूर है अगर आप सेल प्रॉपरली कर रहे हो, लेकिन सेल अगर प्रॉपरली मतलब सिर्फ ट्रांसफ़र कर रहे हो, सेल थोड़ी की है। वहाँ पे क्या होगा कि वहाँ पे भी आपको ये चीज़ ज़रूरी याद रखनी है कि अगर आप कहीं पे जानबूझ के अपनी प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र करके ये कह रहे हो कि भाई ये मेरी इनकम नहीं है, ये उसकी इनकम है, तो INCOME TAX वाले कहते हैं कि भाई जिस समय भी ट्रांसफ़र कर रहे हो ना, उस चीज़ को हम कह दें कि हमने नहीं मानने देना, हमने उसी समय उसका टैक्स ले लेना है, ताकि जो ट्रांसफरिंग चलती है ना पूरे साल में उस चीज़ को ख़त्म कर दिया जाए और जिस पर्सन का वो ट्रांसफ़र का टैक्स बनता है उसी से उसका टैक्स कलेक्ट करके रख लिया जाए, ठीक है। अब बात आती है सेक्शन 176 जैसे डिसकंटिन्यूटेड बिजनेस। डिसकंटिन्यूटेड बिजनेस का मतलब क्या है, कोई ऐसा बिजनेस जो काफ़ी समय से चल नहीं रहा, काफ़ी समय से बंद पड़ा हुआ है, तो उस समय असेसिंग ऑफिसर सोचता है कि भाई ये बंद पड़ा है बिजनेस, कहीं पे बंद प्रॉपरली ना हो जाए, यानी परमानेंटली ना हो जाए, तो क्या करें उस केस में। तो वहाँ पे भाई एक चीज़ सताती है कि डिसकंटिन्यूटी बिजनेस में क्या करना चाहिए हमें, कि अगर कोई बिजनेस ऐसा लगता है तो असेसिंग ऑफिसर कहता है कि भाई वेट मत करो अगले साल की, अगर इसी साल में इसका बंद होने के चांसेस नज़र आ रहे हैं तो इसी साल में टैक्स लीजिए, हमारा काम खत्म हो जाए, बाकी बंद होना है हो जाए, नहीं होना बाद में देखेंगे। फिलहाल के लिए हमारा जो रिस्क है उसे कवर करके इनका टैक्स बना देते हैं और उसी साल में कलेक्ट कर लेते हैं। तो these are the five general rules जिनको आपने अच्छे से कर लेना है। क्वेश्चन इसके एक्सपेक्टेड इस बार आने के चांसेस हैं ज़्यादा, ठीक है। अब बात आती है कि एक अनदर क्वेश्चन हमारे माइंड में ज़रूर आता है। क्वेश्चन क्या कहता है कि भाई all assessees are person but all person are not assessee. तो मैं इसे डिटेल में जाने से पहले ही आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि मैं इसकी डिटेल में नहीं जाऊँगा कि क्वेश्चन क्या कहता है कि ऑल असेसीज आर पर्सन, हर एक असेसी पर्सन होता है पर हर एक पर्सन असेसी नहीं होता, ऐसा क्यों? तो मैं आपको सिर्फ एग्जाम्पल से ही समझाने वाला हूँ। डिटेल आप लिख सकते हो असेसी का मीनिंग, उसकी डेफिनेशन और पर्सन की डेफिनेशन, दोनों को ऐड करके। लेकिन एक पॉइंट और लिखना पड़ेगा आपको जो दोनों में कॉमन है, वो मेरी बुक में आपको नज़र आ जाएगा कि जो पर्सन्स होते हैं उनको असेसी क्यों नहीं कहा जाता, या किस केस में उनका टैक्स नहीं लगता, या कई कई केसेस में उनका टैक्स नहीं लगने वाला। तो उस चीज़ की दो तीन लाइनें ऐड करने के बाद आपने एग्जाम्पल्स दे देनी है। और एग्जाम्पल क्या है सर?
अगर कोई पर्सन जैसे कि जॉन है, वो सेल्फ एम्प्लॉयड है, सॉफ्टवेयर डेवलपर है और उसे इनकम मिल रही है, ठीक है, बिजनेस में से, और वो INCOME TAX पे कर रहा है, तो वो असेसी है, राइट। सिमिलरली एक सारा कॉलेज student है जो इनकम, जिसको कोई इनकम नहीं मिल रही, कॉलेज student है भाई, वो student है तो अभी तक उसको कोई इनकम या प्रॉफिट तो मिल नहीं रहा, तो उसे कोई INCOME TAX पे करने की ज़रूरत नहीं है। तो सिंपली सेड यहाँ पे क्या कहा गया है कि जो पर्सन INCOME tax एक्ट के अंदर टैक्स पे कर रहा होगा इनकम के ऊपर, वो पर्सन असेसी है। अदरवाइज जिसकी कोई इनकम ही नहीं बनी अभी तक, वो बंदा टैक्स ही नहीं पे करेगा, तो वो तो पर्सन है। तो पर्सन असेसी नहीं बन सकता क्योंकि INCOME TAX वाला ही असेसी बन पाएगा। तो ऑटोमेटिकली पर्सन अगर जिसकी कोई इनकम नहीं है वो असेसी थोड़ी कहलाएगा। तो ऐसे तो मैं भी असेसी बन जाऊँ अगर मैं टैक्स नहीं पे कर रहा, ऐसा नहीं। तो पर्सन असेसी नहीं बन सकता, पर जो असेसी पर्सन है जिसकी इनकम के ऊपर हम टैक्स ले रहे हैं वो तो पर्सन ही है ना, वो कोई और बंदा तो नहीं है जिसे हम पर्सन के डेफिनेशन से हटा देंगे, नहीं ना। तो these are the few main things जो आपको इस केस में अंडरस्टैंड करनी है। क्लियर? अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जिसको हम कवर करते हैं प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर के बेस के ऊपर। मैंने लास्ट वीडियो डाली है इसके बेस पे अपने अनदर चैनल पे, वहाँ पे मैंने बता दिया था इन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो मैं नहीं चाहता कि आप सबको वैसे पता ही है कि प्रीवियस ईयर एक सिंपल वर्ड में बता रहा हूँ कि वो ईयर जिसमें हम अपनी इनकम को एक्चुअली अर्न करते हैं, और असेसमेंट ईयर जिस ईयर में हम उस इनकम जो हमने प्रीवियस ईयर में अर्न करी है उसके ऊपर टैक्स देते हैं। तो जिस ईयर में टैक्स हमारा, अ, मतलब चार्ज होता है या फिर हम पे करते हैं वो बन जाता है असेसमेंट ईयर, ठीक है। और जिस ईयर में हमें मतलब इनकम एक्चुअली मिली है वो बनती है हमारी प्रीवियस ईयर। तो this is the difference between these two terms. बाकी डिटेल में आप वीडियो भी देख सकते हो, नहीं तो आपको मेरी बुक में डिफरेंस 5 पॉइंट्स में आसानी से मिल भी जाएगा, ठीक है जी। चलिए अब आते हैं फर्दर एग्रीकल्चर इनकम के ऊपर। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो एग्रीकल्चर इनकम का ना, वैसे मैं एक बात कहूँ आपको, एक चीज़ सिंपल बताने वाला हूँ कि मैंने यहाँ पे कुछ पॉइंट्स के ही साथ आपको डिफाइन करने की ज़रूरत, यानी इसमें प्रोविज़न से डिफाइन करे हैं, डिटेल में नहीं करे, जिसमें इंटीग्रेटेड आता है, इंटीग्रेटेड एग्रीकल्चर इनकम, उसके बारे में मैंने नहीं बताया इसमें अभी। उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, मैं कोशिश करता हूँ जल्दी बन जाए वो भी, ताकि आप सबको एक अलग वीडियो में एग्रीकल्चर इनकम का कंसेप्ट समझ आ जाए। लेकिन अब बात करते हैं कि एग्रीकल्चर इनकम जो है, वैसे मैंने डाली हुई है शायद, मुझे याद होगा तो एक बार मैं देख लेता हूँ, अगर डाली होगी तो आप वो देख सकते हो वीडियो, मैं लिंक भी शेयर कर दूंगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में अगर आप कहो तो, ठीक है। अब प्रोविजंस क्या कहते हैं? प्रोविजंस कहते हैं कि एग्रीकल्चर इनकम क्या होती है, इसमें प्रोविजंस क्या है कि एग्रीकल्चर इनकम वो होती है जो एग्रीकल्चर एक्टिविटी से हमें मिल रही है, जैसे कि कल्टीवेशन ऑफ क्रॉप्स हो गया या ब्रीडिंग ऑफ लिव स्टॉक हो गया। तो इस केस में जो हमारी एग्रीकल्चर इनकम है वो एग्रीकल्चर इनकम मानी जाएगी। दूसरा कि एग्रीकल्चर इनकम के ऊपर कोई टैक्स नहीं लगता, वो हमें पता है जब तक वो इंडिया की एग्रीकल्चर इनकम है तो अंडर सेक्शन 10 सब सेक्शन 1 में हमें पता है कि उसके ऊपर कोई टैक्स हमें पे नहीं करना पड़ता, this is exemption from tax.
तीसरा आ जाता है कि अगर आपको लगता है कि आपने मल्टीपल सोर्सेज, बहुत सारे सोर्सेज होते हैं INCOME tax, सॉरी, बहुत सारे सोर्सेज होते हैं एग्रीकल्चर इनकम को रेस करने के। जब आप एग्रीकल्चर इनकम को बहुत सारे सोर्सेज से रेस करते हो तो एक ही यूनिट में आप उसे जब डिफाइन, देखो एग्रीकल्चर इनकम क्या है, हम मल्टीपल सोर्सेज से रेस करते हैं तो उसको सिर्फ एक ही यूनिट में कवर करके हम उसकी टैक्सेबिलिटी करते हैं। हम ये नहीं करते कि मल्टी मल्टीपल सोर्सेज से हम उसका हिसाब करेंगे पहले और अलग-अलग टैक्स लगाएंगे, नहीं, उन सबको इकट्ठा करके एक यूनिट में डाल के उनका एक, एक ही पेस पे क्या कर लेते हैं, देख लेते हैं कि उसकी कितनी एग्रीकल्चर इनकम बनी है, ठीक है। उसके बाद है कि if the tax payer earn agriculture income, अगर उसे लगता है कि सपोज करो किसी पर्सन के पास कोई एग्रीकल्चर इनकम है, मतलब, अ, कोई, अ, अगर मैं बात करूं इसने क्या लिखा है कि अ, इसमें क्या लिखा है कि एग्रीकल्चर इनकम, अ, मतलब अगर टैक्स पेयर को एग्रीकल्चर इनकम मिल रही है और सैलरी इनकम या बिजनेस इनकम भी मिल रही है, मतलब हमने यहाँ पे इंटीग्रेटेड वाला अभी तक मैंने डिटेल में नहीं बताया, पर उसका एक पॉइंट है कि अगर मुझे बिजनेस इनकम भी हो रही है या फिर एग्रीकल्चर इनकम भी हो रही है, दोनों एक बिजनेस में से ही हो रही है, तो वहाँ पे मुझे इंटीग्रेटेड प्रोसीजर लगाना पड़ेगा। और एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा कि एग्रीकल्चर इनकम जो बनी है मेरी उसके ऊपर टैक्स नहीं, मतलब उसके ऊपर टैक्स पे ना हो, यानी उसे एग्जेम्प्ट रखना है, बाकी बिजनेस इनकम को कैलकुलेट करके टैक्स उसमें लगाना है, ठीक है। तो ये एक इंटीग्रेटेड प्रोसेस है, वो मैं अलग से देखूंगा कि अगर वीडियो है तो आप देख सकते हो। अब एग्रीकल्चर इनकम जो है उसमें अगर बात करी जाए कि कुछ सर्कमस्टांसेस के बेस पे ही हम उसे लेते हैं, मतलब कुछ सर्कमस्टांसेस पे ही उसके ऊपर टैक्स लगता है, नहीं तो नहीं लगता। यानी एग्रीकल्चर इनकम के ऊपर अगर आप टैक्स लगाना चाहते हो तो वो सिर्फ सर, कुछ सर्कमस्टांसेस हैं जिसके ऊपर लगेगा। जैसे कि अगर आप एग्रीकल्चर लैंड को सेल कर रहे हो या फिर आप, आप वो पर्सन, मतलब आप एक नॉन रेजिडेंट हो, आपको एग्रीकल्चर इनकम कहीं इंडिया के बाहर मिल रही है, कुछ एग्रीकल्चर लैंड आपके इंडिया के बाहर है, वहाँ से इनकम आ रही है, तो कुछ भी ऐसे केसेस में अगर आपको इनकम हो रही है एग्रीकल्चर बेस पे तो वो टैक्सेबल मानी जाएगी, ठीक है। अब ऐसे ही दो तीन और पॉइंट्स हैं, जैसे कि एग्रीकल्चर इनकम है, वो अगर मैं बात करूं कि may also subject to tax, उस एक और टैक्स लग जाएगा अगर इसमें मतलब वो एक्टिविटीज़ नहीं हैं, मतलब जैसे कि इन शॉर्ट मैं इसमें एक एक्सप्लेनेशन देने की कोशिश करूं कि अगर आप कोई सेल कर रहे हो टिम्बर की, ठीक है जी, या फिर आप नर्सरी वगैरह में काम कर रहे हो, तो वो चीज़ें इसमें इंक्लूडेड नहीं होंगी, यानी इसमें इन केस मतलब वो एग्रीकल्चर इनकम का पार्ट नहीं है, तो इन चीज़ों के ऊपर आप जब भी डीलिंग करोगे तो ये एग्रीकल्चर इनकम में नहीं आएंगी, इनके ऊपर सेपरेटली टैक्स लगेगा। यानी अगर आप सेल ऑफ टिम्बर कर रहे हो, अगर ये एग्रीकल्चर इनकम बनती है तो इसके ऊपर आपको टैक्स देना पड़ सकता है, ठीक है जी, ये चीज़ है। तो this is all about your agriculture income provisions. Now come to the next question, that is the second chapter for you, residential status.
अब ये Residential status क्या होता है? ऑब्वियसली ये बहुत डिटेल में मैंने अपनी videos में कवर करे हुए हैं टॉपिक, तो मैं अभी मैराथन करा रहा हूँ तो बहुत सी बेसिक चीज़ों को अंडरस्टैंड नहीं करवाऊंगा, अच्छे से बता दूंगा कि क्या-क्या कंसेप्ट है बस, ठीक है। तो Residential status को जब भी आपने पता करना है तो सबसे पहले हम इंडिविजुअल का Residential status देखते हैं, जिसके लिए हमें दो कंडीशंस में से किसी एक कंडीशन को पूरा करना पड़ता है। नंबर वन कंडीशन है कि 182 डेज आप रेलेवेंट PY में रहकर आए हो, यानी मेरा जो PY था उसमें मैंने 182 डेज पूरे कर लिए हैं तो मैं रेजिडेंट हूँ। अगर सपोज करो ये कंडीशन पूरी नहीं करता तो मुझे दूसरी कंडीशन पूरी करनी पड़ेगी रेजिडेंट बनने के लिए। तो दूसरी कंडीशन क्या है कि पिछले साल में मुझे सिक्सटी ईयर्स, ओ सॉरी, पिछले साल में मुझे 60 डेज और पिछले साल को छोड़ के उससे पिछले 4 सालों में से मैंने सारी डेज का एग्रीगेट करता हूँ अगर, तो अगर वो डेज 365 से ज़्यादा चले जाएं तो मैं रेजिडेंट बन जाऊँगा। यानी पिछले साल में 60 डेज और पिछले 4 सालों में, मतलब पिछले, पिछले साल को छोड़ के उससे पिछले 4 सालों में अगर मेरा एग्रीगेट जो है वो 365 डेज बन गया पिछले 4 सालों का, तो पिछले साल का भी 60 डेज बन गया, तो मैं क्या बन जाऊंगा, रेजिडेंट बन जाऊंगा। तो ये दो कंडीशन में से कोई भी एक फुलफिल कर लो, आप रेजिडेंट माने जाओगे। लेकिन ये कंडीशन जो सेकंड वाली कंडीशन है वो फॉलो नहीं करी जाएगी जब आप कोई क्रू मेंबर हो या फिर आप कोई ऐसे इंडियन सिटीजन हो जो इंडिया से, जो इंडिया में सिर्फ घूमने आए हो। अगर आप इनमें से कोई दो कैटेगरी में आते हो तो वहाँ पे आपको सिर्फ 182 डेज़ वाला क्राइटेरिया पूरा, पूरा करना पड़ेगा पिछले साल में। अगर आप पिछले साल में 182 डेज़ इन दो कैटेगरी में पूरे कर लेते हो तो आप रेजिडेंट हो, अदरवाइज और कोई कंडीशन फॉलो नहीं करेगी। आप अगर 182 डेज पूरे नहीं करते तो आप नॉन रेजिडेंट हो जाओगे, ठीक है। सिर्फ एक ही कंडीशन इन दोनों के लिए लगती है, इनके लिए दूसरी कंडीशन फॉलो नहीं होती, ठीक है। लेकिन अगर आप ऐसे ही दो कैटेगरी में आते हो और आपकी जो इनकम है, आपकी जो इनकम सोर्स है, अगर आपको यहाँ से इंडिया से कोई इनकम भी मिली है और वो इनकम 15 लाख से ज़्यादा है तो फिर आपको फॉलो करनी पड़ेगी दूसरी भी कंडीशन। और वो दूसरी कंडीशन अब क्या बन जाएगी, 365 डेज पिछले 4 सालों का एग्रीगेट, और पिछले साल में 120 डेज हो जाएंगे, यानी 60 डेज नहीं 120 डेज हो जाएंगे अगर इनकम हुई तो, नहीं तो सिर्फ 182 डेज वाला क्राइटेरिया फॉलो करना है आपने। क्लियर। अब कोई पर्सन है वो रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरी रेजिडेंट है या नॉन not ordinary है, तो उस केस को समझते हैं। अगर मतलब सिंपल सी दो ही कंडीशंस को भी इसमें फॉलो करना है, वैसे चार है, मेन दो कंडीशंस हैं कि अगर कोई इंडिविजुअल पिछले दस सालों में, मतलब पिछले साल को छोड़ के, मतलब पिछले, सॉरी, मतलब पिछले पीवाई को छोड़ के उससे पिछले टेन पीवाई में, यानी दस पीवाई में दो बार रेजिडेंट बन चुका है ऑलरेडी, या दो या दो से ज़्यादा बार इंडिया में, तो वो पर्सन ऑलरेडी रेजिडेंट है, सॉरी ऑलरेडी ऑर्डिनरी रेजिडेंट माना जाएगा। और दूसरी कंडीशन है कि अगर पिछले साल को छोड़ के उससे पिछले सेवन ईयर्स में उसका एग्रीगेट सेवन थर्टी डेज या उससे ज़्यादा हो जाएगा तो वो ऑर्डिनरी रेजिडेंट हो जाएगा। अगर ये दोनों कंडीशन फुलफिल नहीं होती तो वो क्या माना जाएगा, नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट। और अगर एक भी कंडीशन फुलफिल हो जाती है तो वो ऑर्डिनरी रेजिडेंट हो जाएगा, नहीं तो वो नॉट ऑर्डिनरी माना जाएगा। ठीक है जी। अब कवर करते हैं कि इंडिविजुअल हमने कवर कर लिया, एचयूएफ को पकड़ते हैं तो एचयूएफ का सिर्फ कंट्रोल एंड मैनेजमेंट देखना है कि अगर कंट्रोल एंड मैनेजमेंट इंडिया में है तो वो रेजिडेंट है, बाहर है तो नॉन रेजिडेंट है। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें क्या है कि कर्ता का स्टेटस क्या होगा। कर्ता भी वही है कि अगर एचयूएफ रेजिडेंट हुई तो कर्ता भी रेजिडेंट है, नहीं तो वो नॉन रेजिडेंट है। लेकिन कर्ता का स्टेटस इंडिविजुअल है तो इसलिए हमें डिफाइन करना पड़ेगा कि वो ऑर्डिनरी है कि नॉट ऑर्डिनरी। तो उसके लिए भी वही कंडीशंस सेवन थर्टी डेज में से, सॉरी सेवन ईयर्स में सेवन थर्टी डेज और टेन ईयर्स में टू टाइम्स रेजिडेंट अगर बनता है तो वो ऑर्डिनरी है, नहीं तो वो नॉट ऑर्डिनरी है। That's it about H U F. Okay sir, चलिए अब यहाँ तक कवर कर लिया हमने। अब हम पकड़ते हैं फर्म और एओपी और बीओआई को, जिसमें भी सेम चीज़ है कि कंट्रोल एंड मैनेजमेंट इंडिया में हुआ तो इंडियन वो रेजिडेंट है, नहीं तो वो नॉट ऑर्डिनरी है। क्योंकि ये अब फर्म है तो इसमें ऑर्डिनरी और नॉट ऑर्डिनरी देखने की ज़रूरत नहीं होती। ठीक है सर, चलिए अब कंपनी को देख लेते हैं कि अगर कंपनी इंडियन कंपनी है तो तो ठीक है सर, फिर तो वो रेजिडेंट है। लेकिन अगर कंपनी हमारी मतलब अगर इंडियन कंपनी है तो वो तो रेजिडेंट है ही, अगर इंडियन कंपनी नहीं है तो दूसरी कंडीशन क्या होनी चाहिए कि उसका पोइम, पोइम क्या है, प्लेस, ऐसी प्लेस जहां पे कंपनी के इंपॉर्टेंट या की मैनेजरियल डिसीजंस लिए जाते हों, अगर वो प्लेस इंडिया में है तो वो रेजिडेंट है, नहीं तो वो प्लेस अगर इंडिया के बाहर है तो वो नॉट ऑर्डिनरी है। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं कि इसकी टैक्सेबिलिटी क्या होगी। ठीक है, इसकी टैक्सेबिलिटी क्या होगी, सिंपल सा बता देता हूं कि पहले जो दो पॉइंट है वो कहते हैं कि अगर आपकी इंडियन इनकम है, और जो लास्ट पॉइंट है वो है आपकी फॉरेन इनकम का। अगर आपकी इंडियन इनकम है तो आप सभी केसेस में टैक्सेबल हो, कोई मैटर नहीं करता आप कौन हो। लेकिन अगर आपकी फॉरेन इनकम यानी लास्ट थर्ड बॉक्स है अगर, तो आप ऑर्डिनरी रेजिडेंट में तो टैक्सेबल हो ही, लेकिन नॉन रेजिडेंट में टैक्सेबल नहीं हो। अब बचता है नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट वाला पर्सन, उसमें दो कंडीशन अगर फॉलो हो जाती हैं तो आप टैक्सेबल हो जाओगे, अगर वो दो कंडीशन फॉलो नहीं होती तो फॉरेन इनकम आपके लिए टैक्सेबल नहीं हो जाएगी। क्यों? कौन सी दो कंडीशंस है? नंबर वन, अगर आप उस बिजनेस से पैसा या उस बिजनेस में काम कर रहे हो और उस बिजनेस उस बिजनेस से फॉरेन इनकम रेस कर रहे हो जिस बिजनेस का कंट्रोल या तो इंडिया में पार्शली या होली है, ठीक है, और दूसरी कंडीशन आप उस प्रोफेशन से इनकम अर्न कर रहे हो जिस प्रोफेशन का सेटअप इंडिया में है। अगर ये दो कंडीशन फुलफिल है तो आप टैक्सेबल हो जाओगे, not ordinary resident in case of foreign income, नहीं तो आपके ऊपर टैक्स नहीं लगेगा। This is about your taxability. अब आपने सोचना है कि सर इसकी हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल ज़्यादातर पूछी जाती है पेपर में, तो क्या दें? मेरी बुक में आपको वो एग्जाम्पल मिल जाएगी, आप वहाँ से कवर कर सकते हैं। ठीक है सर, चलिए अब हमारा अगला फोकस है सैलरी का। सैलरी में जब भी क्वेश्चन आता है तो ज़्यादातर इसमें यही पूछा जाता है कि सर इसकी कैलकुलेशन कैसे करते हैं, इसमें क्या स्टेप्स हैं और इसके एग्जाम्पल दीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर जो भी है इसका वो मानकर हम आगे बढ़ते हैं कि सैलरी इनकम क्या है, वो तो आप सबको नॉर्मली पता ही है, लेकिन सेक्शन 17 सब सेक्शन 1 में बताया गया है कि इसके अंदर बहुत सारे कंपोनेंट्स आते हैं, जैसे कि वेजेस, एनुइटी, ग्रेचुटी, कोई फीस, एडवांस सैलरी या प्रोविडेंट फंड, ये सब चीज़ें इसमें कवर करी जाती हैं। डिटेल में आप सेक्शन पढ़ सकते हो। अभी के लिए आपको ये बताना ज़रूरी है कि इसकी कैलकुलेशन कैसे होती है। तो उसके लिए आपको स्टेप नंबर 1 से लेकर स्टेप नंबर थोड़े से और ज़्यादा अपने आप मैंने ये फॉर्मेट बनाया है, वैसे इसका एग्जैक्ट फॉर्मेट नहीं है, मैं बता देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले बेसिक सैलरी ले लो, उसके बाद नॉर्मली अगर मैं यहाँ से आपको कवर कर दूँ तो ये आपको एग्जाम्पल भी मिलने वाला है और साथ में क्या है इसकी इलस्ट्रेशन भी मिलने वाली है। लेकिन अब बात ये है कि इसमें कैलकुलेशन कैसे है। तो स्टेप नंबर 1 आपने क्या करना है बेसिक सैलरी का, दूसरा डियरनेस अलाउंस फुली टैक्सेबल होता है तो वो लेना ही होता है, तीसरे नंबर पे बोनस या कमीशन है तो वो ले लो, फिक्स्ड परसेंटेज टर्नओवर या कोई भी हो कोई भी लेना होगा वो लेना है आपने। उसके अलावा अलाउंसेस जो बचते हैं जैसे कि एच आर ए हो गया या पार्शियल टैक्सेबल है वो ले लो। फिर उसमें रिटायरमेंट बेनिफिट्स का केस आता है स्टेप नंबर 4 में, उसे ऐड कर दो एडजस्टमेंट के साथ। फिर आरपीएफ में जो कंट्रीब्यूट करा है एम्प्लॉयर ने और उसका जो इंटरेस्ट है वो दोनों चीज़ें ऐड कर दो। फिर उसके बाद परकेसेट्स आते हैं उनको ऐड कर दो। या इन सभी चीज़ों को करने के बाद स्टेप नंबर 8 कहता है कि सभी को ऐड कर दो, यानी जो चीज़ें आपने इसमें ऑलरेडी करी हैं उन चीज़ों को ऐड करने के बाद आपकी बन जाएगी सैलरी, ग्रॉस सैलरी, और उस ग्रॉस सैलरी में स्टैंडर्ड, अ, अपनी अंडर सेक्शन 16 में क्या कर दो, जितनी डिडक्शंस है उनको लेस कर दो, तो you will get the taxable salary with 10 steps. Okay, अब ये तो ठीक है सर ने बता दिया। अब इसमें सर हाइपोथेटिकल या कैलकुलेशन में इलस्ट्रेशन क्या दें, तो वो एक छोटी सी इलस्ट्रेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी जो सबसे ज़रूरी है हाइपोथेटिकल वे में, आपको यहाँ से अंडरस्टैंड हो जाएगी। आप बुक देख सकते हो अगर आप चाहो तो, नहीं तो कोई इतना टफ टॉपिक नहीं है, आप अपनी तरफ से भी बना के आ सकते हो अगर आपको बनानी आती है, ठीक है। लास्ट टाइम एक क्वेश्चन आया था कि profit in lieu of salary किसे कहते हैं।
ठीक है। तो profit in lieu of salary का जब भी मैं बात करता हूँ तो profit in lieu of salary में हम बात करते हैं कि वो हिस्सा जो सैलरी का तो नहीं है पर प्रॉफिट के वे में है, यानी जब profit in lieu of salary एक कंपेंसेशन होता है जो एक इंडिविजुअल को दिया जाता है एक प्रॉफिट के फॉर्म में, ना कि सैलरी की फॉर्म में, मतलब इसे सैलरी के बदले दिया जाता है ना कि सैलरी की फॉर्म में, ठीक है। तो ये ज़्यादातर किन को मिलता है, इनके प्रोविजंस क्या है कि ये डायरेक्टर या कोई हाईएस्ट अथॉरिटी पे जो कंपनी का मेंबर होता है सिर्फ उनको ही ज़्यादातर मिलता है। नंबर टू, इसको भी सेम रेट के ऊपर टैक्सेबल किया जाता है जैसे कि सैलरी को किया जाता है। नंबर थ्री कि इनकी जो टैक्सेशन स्टेप्स है ना, या इनका जो सिस्टम है, लॉ है, वो अलग-अलग है। यानी अगर आप बात करोगे कि कुछ कंट्रीज़ कहती हैं कि इसे सैलरी की तरह टैक्सेबल कर दो, और कुछ कंट्रीज़ कहती हैं कि भाई ये तो एग्जेम्पशन है, ये तो डिडक्शन है, तो हम इसे ऐसे नहीं कह सकते कि ये अपने अपने कंट्री के ऊपर बेस्ड है कि वो क्या मान के चलती है इस कंसेप्ट को, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें कि ये जो profit in lieu of salary है, ये ज़्यादातर हम इसी पर्पज़ के लिए उन पर्सन्स को देते हैं कि आपकी सोशल सिक्योरिटी बनी रहे और आप अच्छे से काम करते रहो आपकी मोटिवेशन स्किल्स को बढ़ाने के लिए, ठीक है। उसके अलावा इस यही एक कंसेप्ट है जिसमें से टैक्स विद होल्डिंग ज़्यादातर रखी जाती है। तो ये टैक्स विद होल्डिंग वाला कंसेप्ट है जिसमें टैक्स विद होल्डिंग को ज़्यादा बढ़ाया जाता है, या फिर हम कहते हैं कि इसमें टैक्स विद होल्डिंग ज़्यादा करी जाती है। उसके अलावा इसमें रेगुलर बेसिस के ऊपर हम पेमेंट देते हैं, या फिर कह लो कि वन टाइम बेसिस पे हम पेमेंट देते हैं, या तो मंथली या सिर्फ वन टाइम ले लो, बात खत्म, दैट्स इट। तो दीज आर द प्रोविजन जो आपको अंडरस्टैंड करने हैं profit in lieu of salary के क्वेश्चन में, ठीक है। उसके बाद कुछ डिडक्शंस का एक क्वेश्चन आ जाएगा कि सैलरी में कौन से डिडक्शंस हैं, वो आप सबको पता है। स्टैंडर्ड डिडक्शन है, एंटरटेनमेंट अलाउंस है और प्रोफेशनल टैक्स है। स्टैंडर्ड फिफ्टी परसेंट है। एंटरटेनमेंट अलाउंस में अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉई हो तो आपको लीस्ट देखना पड़ेगा बेसिक सैलरी का वन बाई फाइव या तो फाइव थाउजेंड या एंटरटेनमेंट अलाउंस जितना मिला है। अगर इन तीनों में जब से जो सबसे छोटा हुआ तो आप अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉई हो तो आपको डिडक्शन मिल जाएगी, नहीं तो गवर्नमेंट एम्प्लॉई के अलावा किसी और पर्सन को ये डिडक्शन नहीं मिलती। और प्रोफेशनल टैक्स के लिए भी आपको डिडक्शन मिल जाएगी, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड तक मिल सकती है और इससे ज़्यादा आपने पे भी नहीं करना होता अगर ये लिमिट हो तो, ठीक है। चलिए अब हमारा एक लास्ट क्वेश्चन है आज का, वो है इस पार्ट का, मतलब पहली मैराथन पार्ट वन का, तो वो क्या है, अलाउंसेज और परक्विजिट में क्या डिफरेंस है, ये भी फाइव मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है। तो उस केस को पूरा करने के लिए क्या है हमारे पास कि अलाउंसेज जो हैं वो ज़्यादातर सिर्फ जॉब पर्पस के लिए दिए जाते हैं, यानी स्पेसिफिक एक्सपेंसेस को कवर करते हैं जॉब के रिगार्डिंग, लेकिन जो परक्विजिट्स हैं वो किसी ना किसी वे में एम्प्लॉयज़ को बढ़ाने के लिए दिए जाते हैं, या मैं कह लूँ कंपेंसेट करा जाता है उनको, या फिर उनके ओवरऑल जॉब सेटिस्फेक्शन को इंक्रीज़ करने के लिए, ठीक है। उसके अलावा टैक्स ट्रीटमेंट जो है वो अलाउंसेज हमेशा टैक्सेबल माने जाते हैं, लेकिन परक्विजिट्स ज़्यादातर कई बार टैक्सेबल होते हैं, कई बार नहीं।
उसके अलावा इसके कुछ एग्जाम्पल्स दे देने हैं आपने, नेगोशिएबिलिटी है और रिम्बर्समेंट। रिम्बर्समेंट का पॉइंट समझा देता हूँ कि रिम्बर्समेंट क्या होता है कि जो अलाउंसेज हैं वो वापस कर लिए जाते हैं कई बार, क्योंकि वो एक जॉब पर्पस के लिए है, लेकिन परकेसेट्स रिम्बर्स ज़्यादातर नहीं होते क्योंकि एक बेनिफिट है तो बेनिफिट जो है वो एम्प्लॉयर अपनी इच्छा के अनुसार देता है, तो इसीलिए वो कई बार रिम्बर्स नहीं होते। तो that's are the difference between these two terms as well. Okay, चलिए तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो हम अगले पार्ट से कवर करेंगे, हाउस प्रॉपर्टी से स्टार्ट कर लेंगे अगला पार्ट। आई होप आपको ये जो टॉपिक्स हैं वो अब अच्छे से समझ आ गए होंगे। सैलरी तक तो पार्ट वन आपका अच्छे से हो जाना चाहिए अब, और मैराथन में ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो जल्दी डालूंगा ताकि आपका सिलेबस पेपर से पहले जल्दी ख़त्म हो जाए। ठीक है सर, चलिए तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही है। अगर आपको वीडियो बहुत अच्छी लग गई है, समझ आ गई है, अंडरस्टैंडेबल है, तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अगले मैराथन का वेट ज़रूर करिएगा। Thank you so much, have a nice.